आज की इस वीडियो में हम जानेंगे लेमैन की तरफ से, जो कॉमर्स बैकग्राउंड से नहीं है, जिसने MBA, CA, CFA नहीं किया है, वो किस तरह से financial statements specifically balance sheets को समझ सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आपको पता होगा कि हम अपने चैनल पर एक fundamental analysis का Free course चला रहे हैं with association with Tickertape, जिसमें ए टू जेड हम Investing का ज्ञान दे रहे हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आप लोगों ने अभी तक पुराने वीडियोस नहीं देखे तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा प्लेलिस्ट का, और जिस टूल से हम सारी एनालिसिस करते हैं that is Tickertape, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। आज के इस पार्ट में हम मेजॉरिटीली फोकस, फोकस करेंगे balance sheet पे। वेल, हम सबको पता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स तीन सबसे कोर होते हैं, profit and loss statement, cash flow statements और balance sheet. ये तीन सबसे इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स होते हैं जिसके बेसिस पे हम कंपनीज को Analyze करते हैं। अब आपने इनके नाम बहुत बार सुने होंगे, बट बहुत बार कंफ्यूज हो जाते हैं, स्पेसिफिकली balance sheet, जैसा आपने लास्ट वीडियो में कहा था। डोंट वरी, आज के वीडियो में मैं ये सिंपली आपको समझा दूंगा, और कुछ भी पसंद आए तो लाइक जरूर करना, इससे मोटिवेशन मिलता है। तो पहले balance sheet को हम डाइसेक्ट करते हैं। दो वर्ड से बनता है, बैलेंस एंड शीट। तो अब जाहिर सी बात है कोई चीज़ तो होगी जिसको बैलेंस करते हैं, तो वो दो चीज़ कौन सी है जिसको ये बैलेंस कर रहा है, वो होता है एसेट्स एंड लाइबिलिटीज। ये वो दो चीज़ें होती हैं जिसको वो, तो what you owe versus what you own. Own मतलब एसेट्स, ओ मतलब लाइबिलिटीज। तो अगर हम इस हिसाब से सोचते हैं तो ऑब्वियस सी बात है हमारे ऊपर कर्जा जितना कम होगा और जितना ज़्यादा कैश, प्रॉपर्टी, ये सारी चीज़ें हमारे पास होगी उतना बेटर है, जाहिर सी बात है। तो लाइबिलिटीज़ कम होनी चाहिए। अब इस चीज़ में हमको ये समझना है कि फ़ायदेमंद हमेशा एसेट्स बढ़ने से ही होता है, पर ये देख के हमको पता क्या चलेगा? बेसिकली हमको पता चलेगा कि कंपनी की फाइनेंशियल हेल्थ कैसी है, जल्दी सॉल्वेंट तो नहीं हो जाएगी, इंसॉल्वेंट तो नहीं हो जाएगी। मैं आपको, आपके द्वारा जो दिए गए थे कुछ एग्जाम्पल्स, जो आपने stocks के नाम लिए थे लास्ट वीडियो में, उन्हीं में से चार पाँच छः stocks आज के इस वीडियो में मैं Analyze करूंगा कुछ देर में Tickertape की स्क्रीन पे। अब जब हम balance sheet की बात कर रहे हैं तो दो टर्म्स आपको हमेशा बहुत बार एनकाउंटर होंगे, करंट एंड नॉन करंट। अब करंट का मतलब क्या, झटका? नहीं नहीं, करंट का मतलब जो ऑन गोइंग प्रोसेस में यूज होता है उसको हम कहते हैं करंट। एग्जाम्पल लेते हैं, आप खोलते हो आइंस्टाइन वड़ा पाव इंटरनेशनल। अब वड़ा पाव कंपनी को चलाने के लिए रोज आपको जो इक्विपमेंट्स लगेंगे, स्टोव लगेगा, तवा लगेगा, एटसेट्रा, ये सारी चीजें आपकी करंट एसेट्स हो गई। अब अगर इसी चीज को लेने के लिए आप किराने की दुकान से उधार पे ये सामान लेके आते हो डे टू डे एक्टिविटी पे, वो करंट लाइबिलिटी हो जाएगी। तो balance sheet बेसिकली हेल्थ बता रही है आपकी इस वड़ा पाव कंपनी की कि आपने कितना एसेट्स लिए हैं, कितनी लाइबिलिटी। मान लीजिए आपने एक बिल्डिंग खरीद ली, उसके अंदर आप मैन्युफैक्चरिंग करते हो इन सारी चीजों का, तो वो बिल्डिंग हो जाएगी आपकी फिक्स्ड एसेट्स, जिसको हम नॉन करंट एसेट्स भी कहते हैं। और एक टर्म आएगा उसको हम कहते हैं शेयर कैपिटल। अब शेयर होल्डर फंड को अगर समझे तो आईपीओ के बाद जो भी आप पैसा उठाते हो, डिविडेंड के बाद जो भी प्रॉफिट्स बच जाता है कंपनी के पास आफ्टर डिस्ट्रीब्यूटिंग द डिविडेंड्स, तो वो सारी चीजें आती है शेयर होल्डर फंड में। बट मैं आपको एक मजे की बात बताता हूं, ये होती है एक लाइबिलिटी। अब आप सोच रहे हो कि ये लाइबिलिटी कैसे हो गई भाई, ये तो हमारा एसेट हो गया ना, बिकॉज किसी भी कंपनी का वो पार्ट ओनर बन जाता है जिसने भी कंपनी के शेयर खरीदे हैं। तो एक तरीके से कंपनी के ऊपर एक ऑब्लिगेशन अब बन गया कि भाई मुझे एक प्रॉफिट का पार्ट देना है उनको, मेरे को डिविडेंड्स देने हैं, एंड दैट्स वाई वो लाइबिलिटी के पार्ट पे आता है। अच्छा, पर काफ़ी कॉमर्स स्टूडेंट्स और एम बी एस भी अपने चैनल को विजिट करते हैं, तो चलिए कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि हमेशा assets is equal to liabilities क्यों होता है। डोंट वरी, मैं आने वाले वीडियोस में ज़रूर बताऊंगा, लेकिन आप लोग ज़रूर बताइएगा। तो हम बढ़ेंगे Tickertape के स्क्रीन पर और आपकी दी गई फेवरेट कंपनीज को Analyse करेंगे। सो माइक टेस्टिंग 1 2 3, हम आ गए हैं Tickertape की स्क्रीन पे एंड होपफुली मेरी आवाज़ यहाँ पर आ रही होगी। लास्ट टू लास्ट वीडियो में आप लोगों ने कुछ stocks सजेस्ट किए थे, तो मैं आज उन्हीं में से 5-6 stocks पे balance sheet के एनालिसिस करूंगा। जाहिर सी बात है कि यूजुअली जब हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की बात करते हैं तो बहुत सारे जो स्पेसिफिकली सी एज रहते हैं या फिर जो अकाउंटिंग बैकग्राउंड या एम बी ए या सी एफ ए बैकग्राउंड से आते हैं, they usually start with P and L, cash flow statement and then heading towards balance sheet. But हम थोड़ा कुछ हटके करेंगे because last to last video में सबसे ज़्यादा डिमांड balance sheet की थी और जैसे आपको पता है अपने चैनल पे जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा डिमांड वो पहले आ जाता है। तो चलिए, तो सबसे पहले हम जाएंगे आपके फेवरेट स्टॉक और उधर से हम कुछ समझेंगे कि बेसिकली ये balance sheet का माजरा क्या है। ओके, सो ये हमने खोल लिया है दोस्तों आपका one of the favourites Suzlon Energy. देखिए, आपको एक चीज़ समझनी है हमेशा, ऑलवेज ट्राई टू रिमेंबर कि जब भी हम बात कर रहे हैं uh, किसी कंपनी की जो बहुत ही कैपिटल इंटेंसिव होती है, मतलब इस पे बहुत ज़्यादा ना पैसा लगता है, तो जाहिर सी बात है उसके प्रोबेबिलिटी ऑफ टेकिंग द कर्जा या फिर loan would be much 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 higher than normal companies. और ये कॉमन सेंस है। आप चलिए मैं एक एग्जांपल देता हूँ। एक कंपनी है, मान लीजिए आप खोलते हैं एक सॉफ्टवेयर रिलेटेड कंपनी, आप सॉफ्टवेयर सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, वर्सेस आप बनाते हैं नट्स एंड बोल्ट्स की एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट। अब अपने आप से पूछो किस चीज के लिए आपको ज्यादा पैसा लगेगा? It's quite obvious, nuts and bolts वाली चीज़ पे ज़्यादा लगेगा बिकॉज एक तो आपको पहले बड़ा स्पेस लेना पड़ेगा, इक्विपमेंट्स लेना पड़ेगा, मशीनरी लेनी पड़ेगी, बहुत सारा माल आपके गोडाउन में रखना पड़ेगा, प्लस आपको क्रेडिट पे बहुत सारा काम करना पड़ेगा। तो इट्स क्वाइट ऑब्वियस। तो हमेशा कॉमन सेंस एक चीज़ लगाना कि balance sheet पे भारी पड़ जाता है जब भी आप कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्री पे जाते हो। तो let's go and Suzlon Industries पे हम जाके एक बार चेकआउट करते हैं। तो हमने एक चीज़ समझ ली कि भैया करंट एसेट मतलब करंट मतलब अभी जो नॉर्मल एक्टिविटी में लगेगा, और नॉन करंट एसेट्स बोले तो जैसे अगर सुजलॉन ने कुछ चीज़ें ऐसी ली हुई हैं कि भैया हमको लंबे टाइम पे देना है, we don't have, we are not into a hurry, हमको आराम से लंबे टाइम पे देना है। लेट्स टेक एन एग्जांपल, मैंने पाँच साल का लोन लिया हुआ है विंड मिल खरीदने के लिए, तो वो कहाँ पर जाएगा? वो विंड मिल चले जाएगा मेरा नॉन करंट एसेट, और वो लोन कैसा हो जाएगा, that is actually becoming a liability. Very simple, ठीक है। और वो करंट लाइबिलिटीज मतलब जो साल भर के अंदर पे ऑफ करना पड़ता है, within a year whenever I have to pay off some of my liabilities, वो current liabilities and non current liabilities बोले तो बहुत लंबा, मतलब वन ईयर के ऊपर। सी आई नो यहाँ पर कुछ परम ज्ञानी व्यक्ति आएंगे कमेंट सेक्शन में जो अपना चार्टर्ड अकाउंटेंसी और बाकी सारी चीज़ों का ज्ञान यहाँ पर अर्पित करेंगे, but please try to understand this is basics of fundamental analysis. I don't want to go that deep कि सामने वाला कंफ्यूज हो जाए। मैं ये समझ के चल रहा हूँ कि जो सामने वाला मेरे पास है ना, वो शायद एट्थ क्लास का बच्चा है, नाइन्थ क्लास का बच्चा है, and should understand the basics very easily. So please don't misinterpret that. तो यहाँ पर Tickertape पे एक और ऑप्शन रहता है कि मैं इनके कॉन्स्टिट्यूएंट्स देख सकता हूँ। तो आपको कुछ चीज़ें यहाँ पर दिख रही होंगी। So when I am looking into current assets, तो एक और शब्द आ जाता है इन्वेंट्री। अब इन्वेंट्री का मतलब क्या होता है कि आपके पास कितना सामान गोडाउन में, वेयर हाउस में पड़ा हुआ है, कितना मटेरियल पड़ा हुआ है, what is the total amount of inventory left over. Receivables मतलब लेट्स टेक एन एग्जांपल, दो बंदे हैं राजू और शामू, ठीक है। राजू चला रहा है सुजलॉन, एग्जांपल ले रहे हैं। तो शामू उसको बोलता है कि यार राजू अभी मेरे जेब में पैसा नहीं है, ये ले बिल पकड़, मैं तेरे को पंद्रह दिन बाद दूंगा। तो पंद्रह दिन बाद वो पैसा जो आएगा, तो यहाँ पर ये चीज़ क्या होंगी, दिस इज एक्सपेक्टेड कि ये एक तरीके का इनकम आने वाला है, that becomes a trade receivable. इसी का उल्टा कर दोगे तो पेएबल हो जाता है, जो कि लाइबिलिटीज हो जाएगी कि भाई हमको देना तो है ही, तो वो लाइबिलिटी है हमारी, करेक्ट, तो वो नीचे आएगा, इन्वेंट्री हो गई। और इसी तरह आप यहां पर देखो, अब आप सोचोगे अरे लोन्स एंड एडवांसेस, ऑल दो यहां पर तो जीरो है, बट ये इधर कैसे आ रहा है, how is it coming into current assets? ये तो कायदे से it should be coming into debt वाले एरिया में आना चाहिए ना। तो अब आप सोचो, थोड़ा लॉजिक लगाओ। अब आप एक तरीके से समझिए कि आप एक कंपनी चला रहे हो, ठीक है, let's say Raju is running a company और उसके सामने आ जाता है उसका फ्रेंड शाहरुख। शाहरुख बोलता है कि भाई तू तो अपना अच्छा दोस्त है, मेरा काम चल रहा है, मेरे को ना एक महीने का क्रेडिट, लाइन ऑफ क्रेडिट चाहिए, I need some money for one month, I will pay you interest. तो राजू क्या करेगा, शाहरुख को वो दे देगा लोन, एक शॉर्ट टर्म लोन देगा जिसपे कि उसको इंटरेस्ट कमाएगा। अब सोचो राजू के लिए जो उसने लोन दिया, इज इट एन एसेट और is it a liability, correct. अब एक और चीज होती है गुडविल एंड इंटेंजिबल्स। अब ये क्या चीज होती है जिसे आप देख नहीं सकते, महसूस कर सकते नहीं हो। अ, ये इश्क की बात नहीं कर रहा हूं, okay, I am not talking about love, this is basically something which you can not see, touch और फील बट एग्जिस्ट। तो आप सोच रहे हो कि भैया ये क्या है, डोंट वरी, मैं एक आईटी का एग्जांपल लूंगा ना, वहां पर मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा। ऑलवेज रिमेंबर कि आईटी कंपनीज में ना आपको गुडविल एंड इंटेंजिबल्स सबसे ज्यादा दिखेंगे, और अगर आपको गलती से बहुत ज्यादा कैश इन बुक्स दिख जाता है, या फिर इफ यू आर एक्चुअली जैसे सत्यम के केस में हो गया था, ओके, या फिर you are getting a lot of deferred tax liabilities, या फिर बहुत सारी चीजें ऐसे दिखती हैं, तो आपको सतर्क हो जाना है। तो ये कुछ चीज़ें। अकाउंट पेबल मैंने आपको बता दिया कि क्या है। करंट लाइबिलिटीज जो लग रहा है, लॉन्ग टर्म डेट जो एक लंबे टाइम पे लगेगा, करंट लाइबिलिटी, टोटल लाइबिलिटी और इस हिसाब से। तो नाउ मैं यहाँ पर, हाँ, और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ होती है रिजर्व्स एंड सरप्लस और शेयर कैपिटल, जो हमने स्टार्टिंग में डिस्कस करी है। एक चीज़ याद रखें हमेशा, हाँ, let's take an example, you launch an IPO. IPO के बाद आप कभी सोचते हो, लेट्स से आईपीओ के ऊपर जो बोलते हैं प्रीमियम मिला थ्री हंड्रेड रुपीज पर शेयर का, तो वो थ्री हंड्रेड रुपीज जाता कहाँ है, कौन खा जाता, कौन डकार जाता है? That actually goes into reserves and surplus. और एक कॉमन रूल हमेशा याद रखो जो आपको पचास हज़ार एक लाख रुपए की ट्रेनिंग में बताया जाएगा, मैं एकदम फ्री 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 दे रहा हूँ और अच्छा लगे तो लाइक कर देना, दैट रिजर्व्स और सरप्लस ईयर ऑन ईयर जब बढ़ते हैं that is a positive sign. तो यहाँ तो भैया ऑलरेडी गड़बड़ है दया, बिकॉज रिजर्व्स एंड सरप्लस पे मुझे कुछ दाल में काला लग रहा है। सो एनीवेज, उसके अलावा आप देख सकते हैं, तो अब हम एक बहुत ही बेसिक एनालिसिस करते हैं। हमको बस ये देखना है, आप नॉर्मल सोचो, कोई भी कंपनी को अगर लंबे टाइम पे चलना है, we are doing in everything basic, detailing में हम बाद में आगे जाके चलेंगे, बट आज पूरा बेसिक चल रहे हैं balance sheet का। तो आप अपने आप से पूछो कि आपकी अगर जॉब ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ की है, लेकिन आपके ई एम आईज जो आपने लोन लिया वो फोर्टी थाउजेंड के हैं, तो क्या आप लंबे टाइम तक टिक पाओगे? स्टार्टिंग में तो you can borrow money from your friends and relatives, but बाद में नहीं कर पाओगे। Same applies for the company. जब आप देखते हो कि कंपनी के एसेट साइड से ज़्यादा उसकी लाइबिलिटीज जाती जा रही हैं, which you can clearly see year on year, आपको दिखेगा कि भैया एसेट्स कम है और लाइबिलिटी तो भरी पड़ी हुई है। टोटल लाइबिलिटीज देखिए, टोटल एसेट्स 6,530 करोड़, 17,572 करोड़, और साथ में आप जब उसके नेटवर्थ के साथ, मार्केट कैपिटल के साथ आप जब ये चीज़ें देख लेते हो, जो मैं आपको Tickertape के स्क्रीनर पे दिखाऊंगा, तब यू विल रियलाइज कि ये चीज़ सही है। तो अगर एक बंदा कॉमन सेंस भी लगाता है और लॉजिकल इन्वेस्टमेंट करता है, देखो एक होता है आप स्पेकुलेट कर रहे हो कि भैया पाँच रुपए का है, चल गया पंद्रह रुपए मेरा पैसा बन जाए, but logically by merely looking into the debt, debt मतलब कर्जा, डू यू रियली थिंक ये एक वाइज चॉइस है? अब मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज दिखाता हूँ, ठीक है। So let's go and check, कौन सा वो है, हाँ पावर ग्रिड। काफी लोगों ने ये भी किया था, पावर ग्रिड करो, ठीक है। पावर ग्रिड के अगर मैं फाइनेंशियल्स पे जाता हूँ and then if I go to the balance sheet and मैं यहाँ पर सारी चीज़ें एक्सपैंड कर देता हूँ, सी कॉन्स्टिट्यूएंट्स पे जाके तो यहाँ पर आपको एक टर्म दिखेगा डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटीज। अब ये क्या है, अर्थ समझिए, इंग्लिश में इसको लिटरली ट्रांसफर कर दें तो इसको सिंपल लेमैन टर्म्स में कहूँ तो ये वो लाइबिलिटीज हैं जो अभी नहीं आई हैं, ये अभी आपके ऊपर ऑब्लिगेशन नहीं है बट आगे चलकर आ सकती हैं। एग्जाम्पल लेते हैं, लेट्स टेक एन एग्जाम्पल। कोई कंपनी है जिसका नाम है, इस बार कुछ इंटरेस्टिंग नाम रखेंगे, दीपू कलालू, ठीक है। दीपू कलालू नाम की एक कंपनी है और उसको इनकम टैक्स वाली ऑफिस बोलती है कि भाई तुमने 2018 का टैक्स नहीं भरा था, तुम्हारे ऊपर ऑब्लिगेशन है 1000 करोड़ का, तुमको दीपू कलालू 1000 करोड़ डालो। तो दीपू कलालू बोलता है कि नहीं भाई मैं तो बहुत बड़ा कंपनी चला रहा हूँ, I am a big celebrity, ऐसा कुछ नहीं है। उसके लॉयर्स काउंटर करते हैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को एंड दे से कि मेरे पास ऐसा ऑब्लिगेशन नहीं है, जिसके ऊपर मुठभेड़ चलती रहती है, 2018 से चल रही है, 19 से चल रही है। दीपू कलालू इज सेइंग कि नहीं भाई हम सही हैं and but the income tax department is saying कि नहीं आपको देना पड़ेगा, आप ये मिस आउट कर दियो, आपके ये वाले जो आपने सेल आउट किया था सर्विसेज उसका देना पड़ेगा। नाउ दो एजम्पशन है, पहला दीपू कलालू ये बाद में कोर्ट तक बात पहुंचते हैं और दीपू कलालू ये केस जीत जाता है, ठीक है, which has happened recently with some corporate cases. तो उस केस में क्या होगा कि दीपू कलालू को कुछ देना ही नहीं पड़ेगा, करेक्ट, बच गया वो चीज़। बट अगर दीपू कलालू किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे फंस गया, so don't you think he has an additional obligation. अब मैं आप लोगों को एक होमवर्क दे रहा हूं, there are few companies into heavy capital based intensive industry जिनके जब आप डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी देखोगे तो it is more than their market capital and net worth. अगर एक बार रिसर्च कर लो तो कमेंट्स में ज़रूर बताना, बिकॉज आई थिंक ये जो हमारे क्लासेस चल रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, इसमें मैं चाहता हूँ कि जो सिंसियर स्टूडेंट्स हैं वो थोड़ा अपना होमवर्क भी करें, भले का बाद में आके शाम को जब भी ये वीडियो देख के उसके बाद सीख के अपना रिसर्च करके आओ और आके देख के बताओ कि भाई वो कौन सी कंपनीज हैं जिनके डिफर्ड टैक्स लाइबिलिटीज़ उनके नेटवर्थ से भी ज़्यादा है। उसका मतलब क्या है, मान लो एक एग्जाम्पल लेते हैं, दीपू कलालू का नेटवर्थ है हंड्रेड करोड़, उसको income tax department deferred tax liability के बेसिस पे बोल रही है वन थाउजेंड करोड़। अब कल को, कल को दीपू कलालू हार गया तो how the hell he is going to pay one thousand crore. इसका मतलब Deepu Kalalu will be forced to file a bankruptcy, फंस जाएगा बेचारा दीपू कलालू। तो ये वाली चीज़ है। अब मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि आपको हमेशा गुडविल इस चीज़ पे आएगा, और ये पता नहीं क्यों बहुत लोगों ने डिमांड करते रहते हैं H C L Infosys, H C L technologies का। तो यहाँ पर इनके balance sheet पे जाके मैं आपको एक चीज़ दिखाऊंगा, ठीक है।
सो, जब मैं इनके balance sheet पे जाके देखता हूँ तो यहाँ पे देखिए गुडविल एंड टेंजिबल्स। अब बोलोगे यार ये सुजलॉन वुजलॉन में तो नहीं थे। Even when you look into hardcore other capital based companies आपको वहाँ नहीं दिखेंगे। But why the hell HCL Technologies is having so much of goodwill? Because इसका एक कॉमन सेंस रीजन है दोस्तों। अच्छा दोस्तों अगेन थोड़ा सा हल्का फुल्का लंबा हो जाएगा, please don't mind, because as I said सिखाने आता हूँ तो जब तक सीखते नहीं है बच्चे तब तक मैं छोड़ता नहीं हूँ, चाहे फ्री हो चाहे मेरे कोर्सेज से आ रहे हो, कहीं से भी आ रहा हूँ, I am, I am, I am pretty sure about that. तो coming back to the point, goodwill और इंटेंजिबल्स की जब मैं बात करता हूँ तो आपको समझना है गुडविल क्या होता है। लेट्स टेक एन एग्जाम्पल। एक, एक व्यक्ति है जिसका नाम है ऋतिक और दूसरे का नाम है, और ऋतिक को एक दूसरी कंपनी पे नज़र जाती है जिसका नाम रहता है कंगना। तो ऋतिक बोलता है कि कंगना की वैल्यूएशन इज एट प्रेजेंट मान लो हंड्रेड करोड़। ऋतिक के पास बहुत सारा पैसा है, तो ऋतिक क्या करता है, ऋतिक कंपनी प्राइवेट लिमिटेड वो क्या करते हैं, वो बोलते हैं कि यार चलो हम ओवरटेक करेंगे इन चीज़ को, हम खरीद लेते हैं। तो वो क्या करते हैं, दे पे 150 crore to buy out this the other company. तो अब इस केस में 100 करोड़ का नेटवर्थ था सामने वाली पार्टी का, बट 50 करोड़ एक्स्ट्रा दिया गया। तो this additional 50 crore will actually come into the books of Hrithik private limited की गुडविल में। So anything which is been paid extra during the acquisition, जिसको आप जज नहीं कर सकते, ये गुडविल वैल्यू है ये। इस पे ना सबसे बड़ा गेम खेल रहे थे अपने विजय माल्या। बाय द वे उसके, उनके ऊपर भी एक वीडियो अपन ने डाला हुआ है, मैं चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, you guys can actually check Kingfisher Airlines का। तो गुडविल वाला केस वहां पर हो जाता है। So now you understand to, तो देख रहे हो एक्चुअल में चीज़ें ना आपको डराने के लिए बहुत कॉम्प्लिकेट कर दी गई। इट्स नॉट दैट डिफिकल्ट कि भैया जब तक सीए नहीं करोगे सीए, अरे क्या भाई, थोड़ा समझाने वाला चाहिए बस, कोई अगर समझाने वाला अच्छा मिल जाए तो आप सब समझ सकते हो। तो ये चीज़ हो गई, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज़, ये चीज़ हो गई, इन्वेंट्री भी मैंने आपको समझा दिया। अब एक और मैं आपको एग्जाम्पल दिखाता हूँ। अब हम चलते हैं एक और पावर बेस्ड कंपनी पे चलते हैं, टावर नहीं टाटा पावर। सो टाटा पावर पे when I actually go and इनके फाइनेंशियल्स के when I go to the balance sheet, अच्छा इधर एक दो और चीज़ें, ये मेरे को बहुत बढ़िया फीचर लगता है टिकर के, जब भी आप Tickertape पे whenever you are actually looking into certain things, नहीं ये मेन की रेशियोज बता देता है। फॉर एग्जाम्पल इस, ये क्या बोल रहा है, डेट टू इक्विटी रेशियो, इसको पढ़ते हैं। Over the last five years debt to equity ratio has been 248.36% versus 256.97%। इससे मैं क्या कंक्लूड कर सकता हूँ? पहले तो ये डेट टू इक्विटी क्या है। बाय द वे अगर आपको रेशियोज का वीडियो जल्दी चाहिए तो कमेंट्स में रेशियोज लिख दीजिएगा, बहुत जल्द मैं बनाऊंगा। वैसे तो एक और मेरा प्लान है बीच में म्यूचुअल फंड्स के एक दो वीडियोस हैं, उसके बाद मैं बहुत जल्द वो करूंगा। तो जितने ज़्यादा कमेंट्स आएंगे रेशियोज उतने जल्दी वो आएंगे। तो अभी मैं सिंपल सा बताता हूँ, डेट टू इक्विटी रेशियो आपकी लिक्विडिटी स्टेटस बताती है कि भाई कितनी अच्छी स्थिति है या कितने पानी में आपकी कंपनी। ये जितना ज़्यादा होगा ना उतना ज़्यादा रिस्की हो जाएगा। तो बहुत लोग क्या करते हैं, एक आईटी कंपनी उठाएंगे, उसके डेट टू इक्विटी को कंपेयर कर देते हैं किसी और, अ, power based company, tyre based company. गलत है भैया, गलत है। मतलब ये तो वही सिंपल सी बात हो गई। बचाए often give example to my students कि मान लीजिए आपके पेट में दर्द है और आपके दोस्त के सर में दर्द है, आप अगर डॉक्टर के पास जाते हो तो doctor is obviously going to give you different medicine. दोनों को अगर पेट दर्द की दवा दी तो एक जन सही होगा, दूसरा नहीं होगा। लाइक वाइज ये जितने पैरामीटर्स होते हैं, जितने रेशियोज होते हैं, जितनी चीज़ें balance sheet या पी एन एल इसमें होता है, वो सारी चीज़ें सेम नहीं होती है। लाइक वाइज काफ़ी सारे लोग बोलते हैं अरे इसका तो पी ज़्यादा है तो हम कैसे, अरे भाई मार्केट लीडर्स का पी हमेशा ज़्यादा रहता है। नेस्ले एक बार मैंने बोला था जब मार्केट गिर रहा था उस टाइम पे मैंने नेस्ले लेने Twitter पे बोला, and some people do you really think we should go for Nestle, it's very, अरे भाई in India there are hardly 25 to 30 companies who are leader in their respective industries and they are bound to get that sort of valuation. उनका पी, आपने कभी नेस्ले सस्ते में देखा है? कभी आपको देखा है? आप, अ, मतलब जब से आप ट्रेड कर रहे हैं कि नहीं ये सस्ता, वो सस्ता मिलेगा भी नहीं जब तक उसका मोट नहीं टूटता है। वेल, मैं इसको कॉम्प्लिकेट नहीं करूंगा, वो कुछ अलग वीडियो पर रखेंगे, but coming back to debt to equity ratio, तो डेट टू इक्विटी रेशियो इसलिए बेटर है कि आप विद इन द इंडस्ट्री देखो तो within the industry Tata Power is coming into this thing. लेकिन ये एक और चीज़ बता रहा है 256.97% और 248, मतलब ये बता रहा है कि पावर इंडस्ट्री में हमेशा डेट का रेशियो ज़्यादा रहता है, इट इज ऑलवेज हायर। और एक balance sheet रिलेटेड ये चीज़ बता रहा है, higher than industry. So current ratio यहां पे लिखा हुआ है, company's obligation to pay short term obligation higher is better, जितना ज्यादा है उतना बेटर है। एंड सेम यहां पर आप देखोगे तो यहां पर आपको दिखेगा the debt equity ratio is, is the, uh, of the company's total liability, जो टोटल कर्जा है divided by equity, it is the degree at which the company is financing its operation through debt versus wholly owned fund. मतलब कितने कर्जे से वो कर रही है और equity is the owned fund, तो कितने उससे कर रही है। तो पहली चीज तो मेरे को तो समझ में आया कि भाई यहाँ पर, अ, कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्री में डेट इक्विटी हमेशा ज़्यादा रहेगा और यहाँ पर करंट रेशियो एफिशिएंसी इसकी अच्छी है। और वहीं पर अगर मैं इंडस्ट्री चेंज कर लेता हूँ, for example let's say Hindustan Unilever ले लेते हैं। अच्छा पहले इधर की एक चीज़ मैं बता देता हूँ, यहाँ पर भी आप देखोगे तो लाइबिलिटीज़ देखिए 63,000 करोड़, 63,601 करोड़, और ये ऊपर फाइनेंशियल ईयर लिखे हुए हैं, ठीक है, 18, 19, 20, 21। वहीं पर जब मैं अभी हमने एच सी एल देखा था, ठीक है, तो एच सी एल टेक्नोलॉजीज पे again when we go to the financials and यहाँ पर मैं उनके balance sheet आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, तो आप अब यहाँ पर लाइबिलिटी देखो, do you see the difference? And when you go and check market capital का, तो you will be astounded to see कि भाई जो पावर बेस्ड कंपनी है वो बहुत ज़्यादा डेट से चलती है। That is one of the reasons, मेरा पर्सनल रीज़न है कि मैं ना बहुत ज़्यादा पावर बेस्ड कंपनीज में ऐसे भी इन्वेस्ट नहीं करता, बहुत ज़्यादा क्या मैं तो ऐसे भी नहीं करता हूँ। इट्स जस्ट इसलिए काफ़ी लोग पूछते हैं सर ये पावर कंपनी ली वो power, so now you understand कि मैं क्यों अवॉइड करता हूँ, क्योंकि मुझे हमेशा से I am always considering a worst case scenario कि मार्केट मान लो किसी टाइम पे, देखो कोई कुछ बता के नहीं होता है, कोई रिसेशन, कोई बुल रैली, ये बुल रैली भी बता के नहीं आई थी कि इतना टाइम चलेगी, कोई रिसेशन कुछ बता के नहीं आता। तो कल को खुदा ना खास्ता ऐसा होता है that the markets stop performing for let's say two three years, तो और मार्केट मतलब स्टॉक मार्केट नहीं बोल रहा हूँ, बाहर वाला मार्केट जहाँ से लेंडिंग वेंडिंग बंद हो जाती है, रिसेशन टाइप आता है, उस केस में ना जब जिन कंपनियों पे बहुत ज़्यादा लाइबिलिटी है तो वो फंस जाता है। And history has plenty of example, Jaiprakash associate, Reliance power, Reliance infrastructure, many examples. तो ये एक चीज़ हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर आपने एक और चीज़ देख ली, आईटी कंपनीज में आपने गुडविल देख ली, डेफर्ड लाइबिलिटी वाली मैंने चीज़ आपको बता दी है। अच्छा, एक और चीज़ आपको दिखेगी, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। So let's go to a banking stock. ICICI काफ़ी लोगों ने बोला था। गाइस कुछ भी पसंद आए तो लाइक करते जाना अगर इस तरह के वीडियो रेगुलरली चाहिए। I know लोगों को स्कैम सीरीज और उसमें ज़्यादा मज़ा आता है, बट मेरा मोटिव ये भी है कि मैं साथ में आपको एजुकेट भी करूँ। सो, अगर आपको एजुकेशन पे भी बिलीव है कि आप हंसते हंसते खेलते खेलते ये चीज़ें सीखने में आपको मज़ा आता है, तो मेक श्योर आप लाइक भी करते जाइए। सो, यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ दिखाऊंगा। So where is that? So ये जैसे अकाउंट पेबल हो गया, ट्रेड पेबल हो गया, ये सब वही है कि अभी बिल बना है बट अभी पे करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर, हाँ यहाँ पर एक चीज़ देखो, ये दिखाना था, I got it, loans and advances, ठीक है। अरे बाप रे इतना ज़्यादा सर, ऐसे ऐसे तो ख़त्म, खल्लास, संपला। नहीं, यू नीड टू अंडरस्टैंड कि फाइनेंस बेस्ड कंपनी, देखो मैं इतनी डिटेलिंग में बेसिक में भी चाह रहा हूँ आपको, ये सारी चीज़ें लोग पेड कोर्स में बताएंगे। तो आपको एक चीज़ समझनी है कि आप जब भी बैंकिंग कंपनी में जाओगे, banking company anyways will have its assets in terms of loans, because banks का काम क्या है, बैंक्स कमाती कैसे है, बैंक्स घर थोड़ी बेचती है, बैंक्स थोड़ी गाड़ियां बेचती है, बैंक्स क्या देती है, loans and advances. So now you are getting, banks क्या ज़्यादा एक्विजिशन करती नहीं एज सच, क्या उनको क्या बार बार आईटी कंपनीज को क्या होता है, उनके सॉफ्टवेयर्स और technology is something which keeps on changing very rapidly, तो उनको बहुत सारे चेंजेस लाने पड़ते हैं। वहीं पर बैंक्स को वो चीज़ नहीं करनी पड़ती है। तो ये चीज़ आप देख सकते हो। तो नाउ देखा मैंने क्या बोला कि आपको हर स्टॉक को एक इंडिविजुअल बेसिस पे देखना होगा, तब जाके आप ये चीज़ समझोगे। अब मैं यहाँ पर ना Tickertape के एक वही इंटरेस्टिंग फीचर स्क्रीनर पे जाता हूँ। मान लो अगर मुझे इतना ना इंडिविजुअल करने की मेहनत नहीं करनी है एंड ऑल दोज थिंग्स, तो मेरा ये मानना है, देखो हार्ड वर्क तो एक मजदूर भी करता है विद ड्यू रिस्पेक्ट, वो भी 15 आवर्स कर रहा है और एक मैनेजर भी 15 आवर्स कर रहा है। दैट मजदूर अर्न्स 5000 अ मंथ, एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ठीक है, but the manager by working sitting in front of his desktop, that manager earns 1 lakh rupees per month. क्यों? बिकॉज हार्ड वर्क हर कोई कर रहा है, हमको थोड़ा सा, आई नो किस्मत का भी रहता है, let's not make it debatable. The point I am trying to make, because social media पे आप कुछ बोलोगे, जैसे मैं, मैंने एक बार बोल दिया कि विमेन एम्पावरमेंट पे ध्यान देना चाहिए, तो सम पीपल वर लाइक ये फेमिनिस्ट बन रहा है, लड़कों की क्या गलती। अरे भाई please try to understand the point. So here let me make it clear, the point I am trying to, uh, say is not trying to differ over here and there, okay. तो अब आपको मैं एक चीज़ इधर स्क्रीनर से चीज़ें आसान हो जाती है, तो स्मार्ट वर्क आप करते हो तो वो चीज़ें आसान होती है। तो मैं यहाँ पर जाता हूँ एंड एक चीज़, अच्छा मेरे को जैसे मैंने डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटीज़ की बात करी, ठीक है, so I just go over here and so Reliance पे भी है, बट रिलायंस का मार्केट कैपिटल देखें, इट वोंट बॉदर। हिंदुस्तान यूनिलीवर पे भी है, but do you really think इतनी वर्थ, मतलब six lakh twenty nine thousand two hundred and eight crore की कंपनी को five thousand nine hundred seventy one percentage में कैलकुलेट करो तो वो उतना ज़्यादा मैटर नहीं करेगी। Same goes with Wipro, hardly कुछ है, थोड़ा बहुत सब में है, it doesn't mean you need to leave for example. But आप जब कुछ चीज़ें देखेंगे तो यू विल बी हैरान। जैसे अभी पावर ग्रिड पे मुझे थोड़ा ऑनेस्टली ज़्यादा लगता है, बिकॉज, uh, ट्वेल्व थाउजेंड नहीं, okay, one lakh twenty one thousand six hundred and seventeen crore का और eleven thousand two hundred and twenty eight crore का डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी है। तो कभी कभार क्या होता है, जब हम लोग प्राइस एक्शन देखते हैं वी थिंक ये फॉलोअप क्यों नहीं हो रहा, कुछ चीज़ें ना अंदर भी रहती हैं, तो इन चीज़ों को भी आपको ध्यान रखना। अच्छा, यहीं पर, um, so you can see all these things. अब यहीं पर जैसे मान लीजिए मैंने डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी देखी, मैं उसको रिमूव कर देता हूँ। मैं एक और चीज़ जो हमने, एक और चीज़ जो हमने देखी है वो मैं आपको दिखाता हूँ, डेट टू इक्विटी, तो पूरी एक लिस्ट आ जाएगी। सो आप लोगों को अब यहाँ पर डेट टू इक्विटी भी दिख जाएगी। और जो मैंने पी रेशो की बात करी थी, आप देखोगे हिंदुस्तान यूनिलीवर तो 78 है। सो हम जाएंगे एंड लेट्स से आईटीसी के पास जाते हैं। बहुत लोग बोलते हैं बहुत अंडर वैल्यूड है, बहुत अंडर वैल्यूड है, बट समटाइम्स आप पीयर्स में जाके यहाँ पे देख सकते हो इतना भी अंडर वैल्यूड नहीं है। इट इज कमिंग बिकॉज उसका कोर इनकम टोबैको से आता है। तो भाई इस इंडस्ट्री में सस्ता तो गॉडफ्रे फिलिप्स और वीएसटी है, आईटीसी तो महंगा है। ओ ओ आईटीसी फैंस, आईटीसी महंगा है इस लेवल पे भी। यस, अगर आप सिर्फ पी रेशियो के बेसिस पे देख रहे हो। तो गाइज आज के सेशन में मैंने बहुत सिंपल तरीके से balance sheet को समझाने की कोशिश करी। I know थोड़ा सा लेंदी हो गया, सो सॉरी फॉर दैट। अगर कुछ भी पसंद आया तो लाइक कीजिएगा and that's it for my fundamental series की पूरी प्लेलिस्ट मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। इवन Tickertape जिस पे हम ये एनालिसिस करते हैं वो भी मैं डाल दूंगा। ये वीडियो कैसा लगा आपको, सीखने कुछ मिला तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और लाइक्स ज़रूर कीजिएगा अगर आपको इसी तरह के वीडियोस लर्निंग वाले फ्रीक्वेंटली चाहिए। Till then keep learning, keep growing, keep investing and keep trading.